Hi everyone, welcome to digital GK classes. तो BPSC शिक्षक भर्ती 2023 प्राथमिक, माध्यमिक, उच्च माध्यमिक से रिलेटेड शिक्षा विभाग का नया लेटर जारी हुआ है। BPSC Result का जो नया लिस्ट मैं आपको दिखाने वाली हूँ, सारी यहाँ पे चीज़ें जो कि अभी जस्ट आ, मेरे पास आया है तो मैंने सोचा आप सभी को बताना चाहिए। नियुक्ति प्रक्रिया का जो परीक्षण जो प्रशिक्षण दिया जाएगा उसके पूर्ण कराने हेतु भी नोटिस जारी हुई है। सारी चीज़ें आपको मेरे चैनल से बताया जाएगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को जरूर लाइक करें, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग जो है आज भी वेट कर रहे होंगे, क्योंकि काफ़ी समय से आपने सुना होगा कि पंद्रह या फिर सोलह, पंद्रह या सोलह अक्टूबर तक रिजल्ट आएगा। तो आज आपको पता ही है, आज संडे है पंद्रह अक्टूबर, तो आप में से बहुत सारे लोग ये कमेंट भी कर रहे हैं कि देर रात तक जो है रिजल्ट देखने को मिलेगा आज या फिर कल। और एक और नई डेट आई ही है, आपने देखा होगा जब से ये कोर्ट केस वगैरह हुआ तो उसमें ये चीज़ें आने लगी कि बीस अक्टूबर तक, तो पंद्रह या फिर बीस अक्टूबर, ये दो डेट आप सभी के सामने आया है। तो आपको क्या लगता है कि किस दिन डेट जारी होने वाला है? क्योंकि अभी तक जो चीज़ें सामने आई हैं उसमें यही लगा है कि इनका जो रिजल्ट बनाने का काम है वो तो स्टार्ट है। साथ में BPSC के चेयरमैन जी ने भी यही बताया था कि हम आप भरोसा करें या ना करें, बट हमारा काम चल रहा है, बहुत जल्द रिजल्ट जारी हो जाएगा। देखो पेपर लिए हैं, रिजल्ट आएगा ही, बट वो जल्दी आ, आ, आ जाएगा तो ही ज़्यादा सही होगा, क्योंकि जितना ज़्यादा लेट होगा उतना ही जो है स्ट्रेस जो है Students के बीच में बढ़ेगा। तो अभी फिलहाल के लिए मैं आपको नोटिस दिखाने वाली हूँ, उसके बाद से सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगी ही। सो, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहूंगी कि अगर आप बी डबल एस सी मतलब बिहार कर्मचारी चयन आयोग की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप चक्षु प्रकाशन की बुक ले सकते हो। बहुत अच्छी बुक है, प्रारंभिक परीक्षा आपका बहुत पास में है और सिलेबस के अकॉर्डिंग इन्होंने अपनी बुक को तैयार किया है। जीएस के पचास प्रश्न, विज्ञान गणित के पचास, रीजनिंग के भी पचास, मतलब टोटल डेढ़ सौ प्रश्न। अगर आप इस बुक से तैयारी करेंगे ना तो आपके काफी अच्छे स्कोर आएंगे। अगर आप ये बुक परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जरूर क्लिक करें। देखिए इस बुक में, इस बुक की खासियत क्या है कि इसमें आपको पंद्रह प्रैक्टिस सेट मिल रहा है, साथ में दो हजार से ज्यादा एमसीक्यूज, जहां से आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा, एंड तीन सॉल्व पेपर्स हैं। इसकी सैंपल पीडीएफ मैं आपको दिखाना चाहूंगी। यहाँ पर आप देख सकते हो कितने अच्छे से इन्होंने क्वेश्चंस को ऑर्गेनाइज किया है, साथ में डिटेल में इन्होंने सोल्यूशन भी दिया है। मैं आपको दिखाना चाहूंगी। यहाँ पर देखिए बहुत अच्छे से इन्होंने आंसर को डिस्क्राइब किया है। मान लो अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर समझ में नहीं आता है तो आप यहाँ से एक्सप्लेनेशन की मदद से अपने कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। तो ये बुक काफी अच्छी है, आपको ये बहुत हेल्प करेगी। आप यहाँ पर देखिए, ये शिक्षा विभाग के द्वारा शिक्षा विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आप चेक कर सकते हो। जिला शिक्षा पदाधिकारी मधेपुरा, ये तो मधेपुरा का है, बाकी हर जगह ये नोटिस जा चुकी है अलग अलग जिले के नाम से। आप यहाँ पर देख सकते हो प्रारंभिक शिक्षा, समग्र शिक्षा अभियान, सारी चीजें यहाँ पर लिखी हुई हैं। आखिर में ये क्यों जारी हुआ है और हर जिले जिले में ऐसा क्यों भेजा गया है, इसी से आपको अंदाजा लग जाएगा कि रिजल्ट के लिए अब आपको ज़्यादा वेट करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए लिखा भी हुआ है जिला कार्यक्रम पदाधिकारी प्रारंभिक शिक्षा समग्र शिक्षा मधेपुरा, और सभी डाटा एंट्री ऑपरेटर, मध्यान्ह भोजन, सभी चीज़ों से रिलेटेड जो है ये नोटिस आई है। अभी नोटिस फोर्टीन की है, आप यहाँ पर साइन भी देख सकते हो, तो ये एकदम से ऑफिशियल है। यहाँ पर विषय में भी आप देख सकते हो लिखा हुआ है प्रखंड संसाधन केंद्र मधेपुरा में आयोजित प्रशिक्षण में भाग लेने के संबंध में।
अब देखो, ये प्रशिक्षण दिया जाएगा। आप जानते हैं कोई भी काम होगा, चाहे वो एग्जाम से रिलेटेड होगा, चाहे वो इलेक्शन से रिलेटेड होता है, स्टार्ट होने से पहले प्रशिक्षण देना पड़ता है, ट्रेनिंग देनी पड़ती है कि किस तरीके से डीवी होगा। डीवी की प्रक्रिया कोई एक इंसान तो करता नहीं है, बहुत सारे लोग होते हैं, उन सभी लोगों को प्रशिक्षण देना होता है। मान लो आपका रिजल्ट आने वाला है, उसके बाद से जो भी चीज़ें होंगी, चाहे वो ट्रेनिंग हो, चाहे चाहे वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का हो, उन सभी के लिए जो है प्रशिक्षण देना पड़ेगा। तो वही चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है कि उपयुक्त विषय विषय आपको क्लियर ज़्यादा नहीं दिख रहा होगा, बट मैं आपको पढ़ के सुना रही हूँ। विषय के संबंध में अंकित करना है कि जिला शिक्षा पदाधिकारी मधेपुरा के द्वारा आज दिनांक 14 को वीसी में दिए गए निर्देश के आलोक में दिनांक 17 अक्टूबर 2023 मंगलवार को पूर्वाह्न 11 बजे से 11 बजे से अध्यापक की नियुक्ति की प्रक्रिया, ये जो आपका एग्जाम हुआ है उसी की नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्ण कराने हेतु प्रशिक्षण आयोजित की गई है। देखिए, अब इससे आपको एक चीज़ पता चल जाएगा कि जो रिजल्ट का काम है कितनी तेज़ी से चल रहा है और उसी नियुक्ति की प्रक्रिया को पूर्ण कराने हेतु जो प्रशिक्षण है वो आयोजित किया गया है 17 अक्टूबर को पूर्वाह्न 11 बजे से, जिसमें आप सभी की उपस्थिति अनिवार्य है। तो जितने लोग भी इसमें लगेंगे, आप सभी के डीवी हो चाहे रिजल्ट हो, उन सभी रिले उन सभी से रिलेटेड ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आई है। अतः निर्देश दिया जाता है कि दिनांक 17 अक्टूबर को पूर्वाह्न 11 बजे आयोजित अध्यापक की नियुक्ति की प्रक्रिया पूर्ण कराने हेतु आयोजित प्रशिक्षण में सभी भाग लेना सुनिश्चित करें। तो देखिए, इतना तो तय हो चुका है कि 15 या फिर 16 अक्टूबर को रिजल्ट नहीं आने वाला है, क्योंकि 17 अक्टूबर को 11 बजे आयोजित जो अध्यापक की जो नियुक्ति की प्रक्रिया है उसको पूर्ण कराने हेतु जो प्रशिक्षण दिया जाएगा वही है। तो आप समझ सकते हो कि 20 अक्टूबर के पहले रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन आज और कल में डाउट है कि रिजल्ट आ पाए। वैसे 9 से 10, 11 से 12 का रिजल्ट आ जाना चाहिए, क्योंकि BPSC के चेयरमैन को ने जैसा ट्वीट किया था तो अभी तक तो इनका पूरा रिजल्ट का काम हो चुका रहेगा। वह हाँ, ये जरूर है कि 1 टू 5 में थोड़ा सा 4 से 5 दिन का आपको डिफरेंस देखने को मिले, बट जो रिजल्ट का काम है काफ़ी तेज़ी से चल रहा है और इसीलिए इन्होंने 14 से लेकर 17 इन्होंने बता भी दिया है कि हमने जो भी वीसी में निर्देश दिया है तो आपको वो काम करना है और 17 अक्टूबर को जो टीचर्स हैं, जो एग्जाम्स हुए हैं, उनकी नियुक्ति भी करानी है। नियुक्ति की जो प्रक्रिया है उसको पूर्ण कराने के लिए जो प्रशिक्षण है हमने वो आयोजित किया है, तो आप सब उसमें शामिल हो, क्योंकि कैसे रिजल्ट कराना है, कैसे ट्रेनिंग देनी है, कैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है, उन सभी चीज़ों के लिए प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि सब कुछ स्मूथली हो जाए। तो इससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हो कि रिजल्ट में अब ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। तो ये चलो अच्छी चीज़ है, एक अच्छी न्यूज़ है कि कम से कम इस पर काम हो तो रहा है। अदरवाइज़ अभी तक आप देख सक देख सकते थे कि एकदम सन्नाटा था, कहीं कोई इन्फॉर्मेशन निकल कर नहीं आ रही थी, बस अखबारों में निकल रहा था कि ये रिजल्ट है, उस दिन आएगा, इस दिन आएगा। बट आज ये पता चला है कि जो भी नियुक्ति की प्रक्रिया है उसको पूर्ण कराने के लिए काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। साथ में आपने देखा होगा कि मॉर्निंग में मैंने आपको ये लेटर दिखाया था जिसमें जिसमें ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आई ही थी कि जो और ये भी कल ही जो है शिक्षा विभाग के द्वारा जो ये लेटर जारी हुआ था और मैंने आपको बताया था, ये मैं आपको क्यों बता रही हूँ अभी आप ध्यान से देखिएगा। इसमें जो bpsc द्वारा जो संभावित मतलब आप ही जो जो भी Students हैं, जो टीचर बनने वाले हैं, उन्हीं के योगदान की तैयारी करने के लिए ये सब चीज़ें स्टार्ट हुई हैं। और आप यहाँ पर देखिए क्लियरली लिखा हुआ है कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित शिक्षक अभ्यर्थी के योगदान की तैयारी करने और स्टेज थ्री रिपोर्ट एवं अन्य विषयों की समीक्षा के संबंध में पंद्रह मतलब आज जो है इस पर सारी मीटिंग वगैरह है, समीक्षा की बैठक होनी है। तो ये भी आप देख सकते हो। तो इससे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक तरफ जो भी bpsc में जो भी एग्जाम्स हुए, जो रिजल्ट आने वाला है उसको लेकर, साथ में जो भी प्रशिक्षण देना है उसको लेकर काम बहुत तेजी से चल रहा है। और यहाँ पर मैं आपको स्टेज थ्री की रिपोर्ट दिखाना चाहूंगी। ये देखिए, यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट नेम देख लीजिए, अररिया, अरवल, औरंगाबाद। यहाँ वन से लेके आपको पता है बिहार में अड़तीस जिले हैं, तो अड़तीस जिलों से रिलेटेड जो है स्टेज थ्री की जो है रिपोर्ट जारी हो चुकी है। तो आखिर इसमें है क्या वो भी मैं आपको दिखाना चाहूंगी। यहाँ पर आप देखिए number of schools one to five में कितने हैं, अररिया में कितने हैं, अरवल में कितने हैं, नंबर स्कूल्स नाइन नौ से दस में, मतलब कि नौ से दस में कितने स्कूल्स हैं, हर जिले वाइज निकला है। तो अररिया का निकला है, अरवल का, औरंगाबाद का, ग्यारह से बारह का, एक से पाँच, नौ से दस, ग्यारह से बारह। देखिए यही तो एग्जाम हुआ था ना आपका, आपका सिक्स टू एट का तो थोड़ी ना एग्जाम हुआ था जो ये लोग सिक्स टू एट का भी निकालेंगे। वन टू फाइव का आपका एग्जाम हुआ है, इसका रिजल्ट आने वाला है। नौ से दस का एग्जाम हुआ है, इसका रिजल्ट आने वाला है ग्यारह से बारह का। तो ये रिपोर्ट भी जारी हो चुकी है कि किस जिले में कितने स्कूल्स हैं, चाहे वो एक से पाँच का हो, चाहे नौ से दस का हो, चाहे ग्यारह से बारह का हो। और यहाँ पे साथ में इन्होंने एंट्री भी बताई है वन टू फाइव का, नौ से दस का, ग्यारह से बारह का, परसेंटेज में भी निकला है। तो टोटल आप यहाँ पर देख सकते हो, एक बार मैं आपको बताना चाहूँ कि वन टू फाइव में अगर देखा जाए टोटल तो sixty nine thousand four nine eight, ठीक है। यहाँ पर आपको स्कूल्स दिख रहे होंगे, फिर आपका ये नौ से दस, ग्यारह से बारह, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये भी लिस्ट एक तरीके से जारी हो चुकी है, आप देख सकते हो आपका जिस जिले के हैं आप, अगर आप ये चाहते हो पीडीएफ तो मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगी। और आप जानते हैं कि जब आपका ये फॉर्म भराया गया था तो तीन जिले का आपको चयन करने को भी दिया गया था। तो ऑब्वियस सी बात है जिस जिले में जितने ज़्यादा स्कूल्स होंगे और प्लस मेरिट के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपको कहाँ पर जो है किस जिले में आपको शिक्षक बनने का मौका मिलेगा, उसके बाद से उस जिले के कौन से विद्यालय में, तो ये सब कुछ तो शिक्षा विभाग और bpsc के द्वारा किया जाएगा। तो सारी चीजें आपको मेरे चैनल से बता दिया जाएगा। तो ये रिपोर्ट भी जारी हो चुकी है, तो इससे भी आपको अंदाजा लगेगा कि रिजल्ट जो है बहुत पास में है। 20 अक्टूबर के पहले तक आपको 9 से 10, 11 से 12 का रिजल्ट देखने को मिल जाएगा और 20 अक्टूबर के बाद से वन टू फाइव का। तो सभी अपनी डीवी के लिए रेडी रहें। बाकी ये सारी पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगी अगर आप कहेंगे तो, क्योंकि ये ऑफिशियल है, शिक्षा विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर आप सारी चीज़ें देख सकते हैं। तो चलिए अच्छी बात है कि रिजल्ट को रिलेटेड काम तेजी से चल रहा है और मे भी आपको दिवाली से पहले ही जो है स्कूल आवंटन ये सारे जो कार्य हैं वो भी कंप्लीट हो जाए। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.